हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ पूड़ी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि झटपट बन जाती है और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। अगर आपको सुबह के नाश्ते में कुछ न समझ में आए तो इसे झटपट बनाइए और अपने बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए और अपने घर वालों को भी खिलाइए, ये सबको बहुत पसंद आएगा और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसके लिए हम, हमने मटर लिया है एक बाउल, ये क्वांटिटी में कम से कम 300 ग्राम है। एक 300 ग्राम मटर में हमने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, उसको हमने मैश कर लिया है। चाट मसाला, एक पिंच हींग, काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार से चेक करके और भी डाल सकते हैं अगर कम लगे आपको तो। एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, बारीक कटी हुई हरी प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इन सब मसालों को हम मटर को फ्राई करते हुए यूज़ करेंगे, जिससे हमारी मटर फ्राई करके अगर हम पूड़ी बनाते हैं तो हमारी पूड़ी बहुत ही अच्छी लगेगी और इस मटर का कच्चापन दूर हो जाएगा। आटे में हमने, आटे में हमें प्याज, पुदीना का पत्ता, हरी धनिया का पत्ता जिसको हमने बारीक काट लिया है, इसको हम आटे में यूज़ करेंगे। रिफाइंड ऑयल पूड़ी को तलने के लिए। अब हम बनाना शुरू करते हैं। मटर को हम भून लेते हैं जिससे हमारे पराठे का कलर अच्छा आए। तेल हमारा गर्म हो चुका है। पैन में हमने एक चम्मच तेल डाला है। इसमें हम जीरा डाल देते हैं। जीरा डाल के हमें चलाना है। अब इसमें हम बारीक कटी हुई प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। प्याज को सॉफ्ट होने तक हमें भूनना है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक हमें इसे भूनना है, जिससे हमारी मटर में बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाए और हमारा पराठा पूड़ी बन के बहुत अच्छा तैयार हो। लहसुन हमारा भुन चुका है। अब इसमें हम पिसा हुआ मसाला ऐड कर देते हैं। हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हींग, चाट मसाला और काली मिर्च मसाला हम अभी नहीं ऐड करेंगे। अब हमें अच्छे से भूनना है। अब इसमें हम मटर ऐड कर देते हैं।
पानी का यूज़ हमें बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो हमारा पराठा फट जाएगा। पानी का हमें यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो हमारा पराठा फट जाएगा और खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। एक मिनट के लिए हम लेयर लगा के इसको रख दे, मीडियम आंच पर पकाते हैं, जिससे हमारी मटर सॉफ्ट हो जाए और इसका कच्चापन दूर हो जाए। मटर को हमें ओवर कुक नहीं करना है। एक मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम एक बाउल में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। मटर अभी हमारी थोड़ी थोड़ी कच्ची है, इसे हम एक मिनट तक और पका लेते हैं। मटर मटर हमारी पक चुकी है, अब इसको हम ठंडा होने के लिए बाउल में निकाल लेते हैं पराठा बनाने के लिए। मटर हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, ये बहुत ही अच्छी लग रही है। अभी इतनी अच्छी लग रही है तो पराठा बनने के बाद ये कितना अच्छा लगेगा आप देख सकते हैं। आइए अब हम इसको ठंडा करके पीसते हैं। इस तरह से हमने इसको मिक्सर में पीस लिया है। मिक्सर में हम आलू ऐड कर देते हैं, साथ साथ चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, पुदीना का पत्ता, प्याज। प्याज को हमें बहुत ही महीन काटना है, धनिया का पत्ता, इन सब चीज़ों को मिला के हमें इसका एक डो तैयार कर लेना है। अच्छे से हमें मिलाना है। हम हाथ से इसको मिला लेते हैं, तेल लगा लेंगे जिससे ये हमारे हाथ में चिपके ना। अभी हम बेसन, अभी हम नमक का यूज़ नहीं करेंगे। मटर को हमने थोड़ा सा डाला, नमक को हमने थोड़ा सा मटर में डाला था बाइंडिंग में। अभी हम बिल्कुल मटर नहीं, वो नमक नहीं यूज़ करेंगे, नहीं तो हमारा फटेगा, नमक से पानी छूटता है और हमारा डो खराब हो जाएगा। पराठे का डो हमारा तैयार हो चुका है। अब हम पराठा बनाना शुरू कर दें। हमारी बिल्कुल रेडी है। आटा को हमने पहले से गूंद लिया जिससे आपका भी टाइम ना ख़राब हो वीडियो देखने में। आटे को हमने ठीक उसी तरह से गूंदा है जिस तरह से हम पराठे का आटा गूंदते हैं। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं। इस तरह से हमने आटे को तोड़ लिया है थोड़ा सा। अब इसको हम आटे में कोट करेंगे, सूखे आटे में। अब इसकी हम एक लोई बना लेंगे। इस तरह से हमें लोई को बनाना है। बाकी की लोइयाँ हम इसी तरह बना लेंगे। अब इसको हथेली के सहायता से छोटी-छोटी रोटी बना लेते हैं। आटे में कोट करेंगे। हमें रोटी ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है क्योंकि अभी हमें इस, इसमें स्टफिंग भी भरनी है। इस तरह हम सभी लोइयों की छोटी सी रोटी बना लेते हैं। इस तरह से चार रोटियां तैयार कर ली हैं। अब इसमें हम स्टफिंग भर देते हैं। इस तरह स्टफिंग भरने से हमारा पराठा बिल्कुल फटेगा नहीं और बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो जाएगा। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भर सकते हैं। अगर आपको और ज़्यादा स्टफिंग भरनी भरनी है तो आपको लोइयाँ और बड़ी लेनी पड़ेगी। अब इसको ऊपर से हम ढक देते हैं। इस तरह हमें किनारों को दबा देना है, नहीं तो हमारी स्टफिंग बाहर आ जाएगी।
अब थोड़ा थोड़ा सा हमें बीच में भी दबाना है। पहले हम साइड से दबाएँगे, बीच में हम बिल्कुल नहीं प्रेस करेंगे, नहीं तो हमारी स्टफिंग बाहर निकलने लगेगी। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से बीच में दबा देते हैं। ये देखिए, हमारी स्टफिंग बिल्कुल बाहर नहीं आई है। इसी तरह हम दूसरा भी बना लेते हैं। कि दो पूड़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। अब इसे एक बार फिर हम आटे में कोट करते हैं और पराठे को बेल लेते हैं। स्टफिंग को हम साइड में रख देते हैं। देखिए, हमारा पराठा कितना अच्छा बन गया है। स्टफिंग इसकी एक भी बाहर नहीं आई है। इसी तरह आप आलू का पराठा, गोभी का पराठा या जो भी पराठा आप बनाना चाहे, अगर इस तरह स्टफिंग भरेंगे तो आपका पराठा बिल्कुल नहीं फटेगा, क्योंकि लोग पराठा बनाने से घबराते हैं, कहीं मेरा स्टफिंग बाहर ना आ जाए, पराठा अच्छा नहीं बनेगा। तो इस तरह से एक बार आप ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही अच्छा बन के पराठा आएगा। अब इसको हम सेक लेते हैं। तावा हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम पराठा डाल देते हैं। जब तक हमारा पराठा एक तरफ़ से गोल्डन ब्राउन हो रहा है, हम दूसरा पराठा भी बेल लेते हैं। गैस का फ्लेम हमें मीडियम मैं आपको और दिखा देती हूँ किस तरह से हमें पराठे को बेलना है। यह हमने एक बार फिर इसे आटे में कोट कर लिया। आटा हम ज़्यादा ना लगाएँ, नहीं तो पराठा हमारा अच्छा नहीं लगेगा खाने में। हमें बिल्कुल जल्दबाजी हमें बिल्कुल नहीं करनी है। पहले हम पराठे के किनारे साइड को बेलेंगे, उसके बाद फिर हम बीच पे बेलन मारेंगे। देख लीजिए आप किस तरह से हम पराठे को बेल रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको साफ दिख रहा होगा कि हमने किस तरह से पराठे को बेला है और आपको पसंद भी आ रहा होगा। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप इसे दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए। ये देखिए, हमारा पराठा बिल्कुल नहीं फटा है और एकदम झटपट बेल के तैयार हो गया है। एक तरफ़ से हमारा पराठा, ये देखिए, चित्तियाँ पड़ने लगी हैं। पराठे को हमें साइड में दबाते हुए सेकना है, नहीं तो हमारा किनारे से पराठा कच्चा रह जाएगा और ना देखने में ही अच्छा लगेगा, खाने में भी नहीं अच्छा लगेगा। अब इसमें हम तेल लगा देते हैं। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई पराठा अच्छा नहीं लगता है। पूड़ी अगर हमें बनानी हो तो हम उसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को पराठा नहीं अच्छा लगता इस तरह, तो वो डीप फ्राई भी कर सकते हैं इसको।
अब इसको हम पलट देते हैं। दूसरे साइड से भी हम तेल लगा देंगे। ये देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। और पराठा हमारा फूल रहा है, लेकिन इसकी स्टफिंग बाहर बिल्कुल नहीं आ रही है। अब इसको हम फिर पलट देते हैं। इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, हमारा पराठा बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही अच्छा लगेगा। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
इसी तरह से दूसरा।
इसी से, इसी तरह से हम दूसरे प्लेट, इसको कबूबा किसी में उड़ेल दो। दूसरा भी, दूसरा पराठा भी हमारा लगभग सिक चुका है। जब पराठे में चित्तियाँ पड़ जाएँ तभी हम इसमें तेल लगाएँ, नहीं तो पराठा हमारा फूलेगा नहीं और खाने में भी बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। पराठे को हमें दबाते रहना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। वैसे तो हमने स्टफिंग को पकाया है, इससे हमारी स्टफिंग कच्ची नहीं रहेगी और खाने में पराठा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी यम्मी बन के तैयार होता है। ये मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आता है और मेरे परिवार में भी बहुत पसंद आता है। इसको मैं ठंडियों के मौसम में बहुत बनाती हूँ। ये देखिए हमारे पराठे में चित्तियाँ पड़ गई हैं। अब इसमें हम तेल लगा देते हैं। तेल हल्का ही लगाएँ क्योंकि ये पराठा हमें बहुत हेल्दी होता है। इस पराठे को कोई भी खा सकता है। पराठे को हमें दबा दबा कर ही सेकना है, इससे हमारा पराठा बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हो। अब इसको हम एक बार फिर पलट देते हैं। पलटते पलटते हुए हमें गोल्डन फ्राई होने तक पराठे को सेकना है। अब इसको भी हम एक प्लेट में निकाल ये देखिए हमने दो पराठा बना लिया है। बाकी की स्टफिंग हम रख दिए हैं। जब किस जिसको खाना होगा उसके लिए हम गरम गरम पराठा बनाएँगे, क्योंकि ये पराठा गरम ही अच्छा लगता है। अगर इसे आप बच्चे के लंच बॉक्स में दे रहे हैं तो इसे आप एल्युमिनियम फॉइल पे निकाल के दें, लपेट के दें, तो हम ये पराठा बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। पराठा हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे एक, एक बार आप घर पे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। अगर आपको खाने में अच्छा लगेगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमसे पूछ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी मेरी बहुत पसंद आई होगी। शुक्रिया।